नमस्कार दोस्तों, स्वागत कर रही हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। दोस्तों, मैं करुणा इस वीडियो में आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ आपके preboardexam की डेट शीट। आप लोगों के मिड टर्म एग्ज़ाम हो गए, रिजल्ट आ गया। अब आप लोगों के preboardexam होने वाले हैं 10th और 12th क्लास के बच्चों के लिए। तो 10th और 12th क्लास के बच्चों के पेपर अब कब से शुरू होंगे, क्या इम्पोर्टेंट गाइडलाइंस है, वो सर्कुलर डिपार्टमेंट ने अपलोड कर दिया है आज। तो सबसे पहले आप लोगों की प्री बोर्ड की डेट शीट यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं, क्या गाइडलाइंस यहाँ पर यहाँ पर आपको दी गई हैं उसको देख लेते हैं। लेकिन इसी के साथ बेटा, अगर आप शिक्षा प्रवाह पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ स्कूल ग्रुप में शेयर करना है। तो बेटा मॉर्निंग शिफ्ट या जर्नल शिफ्ट में अगर आप पढ़ रहे हैं, मॉर्निंग शिफ्ट मतलब कि अगर आपका स्कूल सात से साढ़े सात का है या जर्नल शिफ्ट आठ से ढाई बजे तक, दो बजे तक का अगर आपका स्कूल है, तो बेटा आप लोगों का जो पेपर है वो साढ़े नौ से साढ़े बारह के बीच होगा। और अगर बेटा आप लोगों का इवनिंग शिफ्ट का स्कूल है तो आप लोगों का जो एग्ज़ाम है वो दो बजे से लेकर के पाँच बजे तक होगा। तो दो बजे से लेकर के पाँच बजे तक इवनिंग शिफ्ट वाले बच्चों का आप लोगों का एग्ज़ाम होगा। अब कितने तारीख से होगा ये हम आप लोगों को बताते हैं। तो ये, अ, इन्विजिलेटर्स के लिए जो कुछ डायरेक्शंस हैं वो यहाँ पर दी गई हैं। हेड ऑफ स्कूल के लिए जो डायरेक्शंस हैं वो यहाँ पर दी गई हैं। तो इन, अ, चीज़ों से आप लोगों का कुछ भी लेना देना नहीं है, क्योंकि ये आपके स्कूल और डिपार्टमेंट के लिए हैं, आप लोगों के लिए है आपकी टाइमिंग। तो वो है मॉर्निंग जर्नल और इवनिंग शिफ्ट के स्कूल की टाइमिंग। उस टाइमिंग का बेटा आप लोगों को ध्यान रखना है। For deputy directors of education district and zone के लिए जो भी यहाँ पर डायरेक्शंस हैं। अब इसके बाद है आप लोगों के लिए जो गाइडलाइंस यहाँ पर दी गई हैं कि, अ, जो टाइमिंग है आप लोगों का वो टाइमिंग डिफरेंट है, तो वही आपको यहाँ पे बताया गया है कि date sheet is common for, date sheet जो है वो कॉमन है, यानी एग्ज़ाम तो वही रहेगा आपका मॉर्निंग और इवनिंग शिफ्ट जर्नल शिफ्ट में, लेकिन जो टाइमिंग है वो अलग-अलग हो जाएगी। इसी के साथ इन्होंने दे रखा है कि examination of the subject not covered in the date sheet is to be held at school level, यानी कि जो भी सब्जेक्ट है इस तरह के, जैसे कि कुछ पेंटिंग है या, अ, पंजाबी, अ, एक लैंग्वेज है, इस तरह के कुछ अगर सब्जेक्ट है आप लोगों के पास, इलेक्ट्रॉनिक्स है, तो उसकी जो डेट शीट है वो यहाँ पर नहीं है, वो आपको स्कूल लेवल पर ही पता चलेगी। थर्ड है the question paper will be distributed fifteen minute before, यानी कि जो आपका एग्जाम टाइमिंग है उससे पंद्रह मिनट पहले आप लोगों को क्वेश्चन पेपर दे दिया जाएगा। The student would read the question paper and make plan for write the answer. वो पंद्रह मिनट आपको क्वेश्चन पेपर पढ़ने के लिए और आगे की प्लानिंग के लिए दिए जाएंगे। The student will start writing the answer. आपको जो आंसर लिखना है वो साढ़े नौ बजे से शुरू करना है अगर आप मॉर्निंग शिफ्ट में एग्ज़ाम दे रहे हैं या जर्नल शिफ्ट में दे रहे हैं। और अगर आप इवनिंग शिफ्ट के स्कूल में हैं, इवनिंग शिफ्ट में एग्ज़ाम दे रहे हैं, तो आंसर लिखना आपको दो बजे से स्टार्ट करना है। तो सबसे पहले आप लोगों को टाइम पर अपने एग्जामिनेशन सेंटर पे पहुंचना है जो कि आपका खुद का स्कूल ही है। तो ये डेट शीट बेटा इस वक्त आपको दिख रही है स्क्रीन पर। पंद्रह बारह यानी कि पंद्रह तारीख से बेटा आप लोगों के एग्ज़ाम शुरू हैं, दिसंबर पंद्रह तारीख से शुरू हैं। पंद्रह, सोलह, सत्रह से लेकर के फिर अट्ठाईस तारीख तक बेटा आप लोगों के एग्ज़ाम, preboardexam होने वाले हैं class 10th और 12th के। इसी के साथ बेटा ये भी आ, देख लीजिए कि जो एग्ज़ाम आप लोगों के स्कूल लेवल पर होंगे वो आपके पंद्रह से पहले भी कंडक्ट किए जा सकते हैं, इस बीच में भी कंडक्ट किए जा सकते हैं अट्ठाईस तक, और अट्ठाईस के बाद भी एक दो दिन के अंदर आपके preboardexam उन सब्जेक्ट्स के लाइक जैसे पेंटिंग है, इंजीनियरिंग ड्राइंग है, आपके पंजाबी है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, इस तरह के कुछ जो सब्जेक्ट हैं उनका जो एग्ज़ाम है वो पंद्रह से पहले या अट्ठाईस के बाद हो सकता है। तो बेटा आशा करती हूँ आप लोगों को डेट शीट आप लोग देख लेंगे, आपके लिए वीडियो काफ़ी यूज़फुल रहा होगा। तो आप मेरी वीडियो को लाइक करेंगे, दोस्तों के साथ शेयर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और जल्दी से अपने preboardexam की तैयारियों में जुट जाएंगे।